जब नई सेवा शर्त आई तो मैंने अश्विनी पांडे को फोन लगाया। अश्विनी पांडे मेरे इस तरफ बैठे हुए हैं। मैंने शिक्षकों पर जब छठा एपिसोड किया था तो जूम कॉल के जरिए इनसे बातचीत हुई थी और इन्होंने ये बताया था कि शिक्षकों की मांग क्या है और अगर विस्तृतता से मैं बोलूं तो नियोजित शिक्षकों की मांग क्या है। और जब सेवा शर्त आया तो सबसे ज्यादा खुश मैं था ये सोचकर कि अश्विनी पांडे बहुत खुश होंगे। अश्विनी पांडे ने फोन पर कहा कि सर, सरकार ने हमें ठग लिया है। अगला सवाल था कैसे, तो इन्होंने कहा कि ऐसे नहीं बताएंगे, आपको हमारे यहां आना पड़ेगा। तो हमने भी अपना मोटरसाइकिल उठाया और इनके घर पहुंच गए। क्यों नाराज है जी?
नाराजगी का, खुश होने का एक कोई एक कारण ही नहीं है। जो पुलिंदा बनाया गया है, सेवा शर्त का जो पुलिंदा है, वो केवल और केवल छलावा ही है। सब जगह बड़े स्मार्ट तरीके से, चालाकी से, जैसे हम लोग छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं कि चतुर सियार वाला कहानी, तो वैसे चतुर सियार की तरह ये कहानी गढ़ा गया है और कुछ मिला ही नहीं है नियोजित शिक्षकों को।
हम्म, हम्म,
बताइए, सारे टीवी चैनलों में, सारे अखबारों में बड़ी बड़ी हेडिंग बनी कि नियोजित शिक्षकों को अब ट्रांसफ़र मिलेगा, वो जहाँ चाहें वहाँ जा सकते हैं।
हम्म,
लेकिन मैंने आपको सेवा शर्त का जो ये है आया था कॉपी, उसको मैंने आपको व्हाट्सएप किया था, आपने देखा होगा उसमें कि म्यूचुअल ट्रांसफ़र है।
हम्म, कॉपी है आपने, हाँ हाँ, हम्म,
अब बताइए, गोपालगंज या चंपारण का कोई बंदा है, वो जिस सब्जेक्ट में है उस सब्जेक्ट, अगर वो पटना जाना चाहता है तो पटना में जहाँ जाना चाहता है वहाँ उस सब्जेक्ट के बंदे को ढूंढे अपने सब्जेक्ट में और उसको मनाए कि आप चंपारण आइए, आप गोपालगंज आइए, तब ये पटना जा पाएंगे।
हम्म, हम्म, ये तो नामुमकिन जैसा है।
तो ये विडम्बना है बिल्कुल, मतलब ग्राउंड लेवल पे ये सक्सेस हो ही नहीं सकता है। ये एक तरीके से चुनावी शगुफा कहिए या फिर जनता के बीच में कि Nitish Kumar जो सुशासन बाबू की छवि लेके चले हुए हैं कि हमने जो कहा वो किया।
हम्म, हम्म, हम्म,
उन्होंने एक बार भाषण में भी कहा था विधानसभा को के सत्र में संबोधित करते हुए कि ज़्यादा आप लोग तेज मत बनिए, हम हाँ हाँ हम नियोजित शिक्षकों को उन्होंने कहा था कि ज़्यादा तेज मत बनिए, हम ही दिए हैं, हम ही देंगे।
हम्म, हम्म, परिषद, विधान परिषद में कहा था। एक साइन। हाँ, हम्म,
तो वहीं जैसे देते आए हैं वैसे ही दिए हैं।
हम्म, हम्म,
जैसे नियोजित शिक्षक पहले से रोते रहे हैं, उनके दुख कोई सुनने वाला नहीं था, आज भी उसी कंडीशन में वो छोड़ दिए हैं।
हम्म, हम्म,
उन्होंने अपना वादा तो निभाया है।
हम्म।
जी।
सर, चाइनीज है क्या ये सेवा शर्त?
चाइनीज नेपाली जो कहिए इसको वही है ये।
चाइना वाले नाराज हो जाएंगे।
नहीं नहीं, नेपाल और नेपाली भी कह सकते हैं ये।
हाँ,
इनके पास जब देना ही था तो ये या तो आप इसको रख लेते, हमें देते ही नहीं, अगर दिए तो ढंग का देते।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
वैसा आपने वैसा आपने कर दिया है कि शिक्षकों के शिक्षकों को अब शिक्षक होने पर भी पछतावा हो रहा है।
हम्म,
इस सरकार ने वैसी व्यवस्था कर दी है शिक्षकों को कि शिक्षकों के परिवार वाले, शिक्षकों की छोड़िए, जो उनके आश्रित हैं, उनको भी अब अपने बेटे बेटियों और बहनों को शिक्षक का की नौकरी कराने पर अफसोस हो रहा है।
हम्म।
ऐसी सरकार जिसको शिक्षा से छोड़कर बाकी सब चीज़ से मतलब है, शिक्षा को ध्वस्त करने में सबसे ज़्यादा योगदान इस सरकार का है। शिक्षकों के लिए कोई अगर रणनीति नहीं बनाई जाती है तो शिक्षक शिक्षा वैसे ही ध्वस्त है, बाढ़ से बिहार वैसे ही ध्वस्त हो चुका है, शिक्षक ध्वस्त हो ही गए।
हम्म।
अब ये सेवा शर्त का कोई मतलब नहीं है हमें, ये ये अपना रख लें सेवा शर्त, हमें इनका सेवा शर्त नहीं चाहिए, और हमें चाहिए ही नहीं, ये अपना सेवा शर्त रखें, हमें शिक्षकों को नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। नामंजूर करते हैं। हम्म। अश्विनी जी पॉइंट वाइज अब बताइए, राज्यकर्मी का दर्जा चाहते थे आप, ट्रांसफर चाहते थे आप, छुट्टी चाहते थे आप, समान काम समान वेतन चाहते थे आप?
बिल्कुल जी, बिल्कुल जी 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 बिल्कुल।
अब शुरू से बताइए कैसे मिला, क्या क्या मिला, कैसे नहीं मिला।
देखिए, हम लोग सबसे पहले मैं बता दूं, मैं अपने ढंग से इसको ये करता हूं, जिन जिन चीज़ों को ये सरकार हाईलाइट की है कि मैंने ये ये चीज़ दिया, ये ईपीएफ का रोना रो रहे हैं कि नियोजित शिक्षकों को बिल्कुल ईपीएफ मिलेगा।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ एग्जैक्टली, अखबार में हेडलाइन है।
मैं ये कहना चाहता हूँ, 2003 से नियोजित शिक्षक हैं, शिक्षा बतौर शिक्षा मित्र शुरुआत की थी, 17-18 साल से आपने इसका मतलब ठगा है लोगों को।
हम्म हम्म हम्म
आप Janta Junction चला रहे हैं, ज्यों ही आप में 10 से 12 एम्प्लॉय हो जाएंगे, यही सरकार आपको नोटिस देगी कि सामाजिक सुरक्षा के तहत अपने कर्मियों का आप ईपीएफ काटिए और उनका अंशदान जो है आप दीजिए, ये आप पे बाउंडेशन आ जाएगा।
हम्म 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 ठीक ठीक। हम्म
लेकिन इतना दिन तक इनने छला। अब आइए, शिक्षक संगठनों ने केस किया, उसमें से एक केस का पिटिशनर मैं खुद भी था।
हम्म हम्म हम्म
हम लोग हाईकोर्ट से केस जीते।
हम्म
हाईकोर्ट से केस जीतने के बाद सरकार नहीं सुनी, हम लोग अवमानना में थे, सरकार को नोटिस पे नोटिस जा रहा था, इन पे कोई माने बहुत बड़ा कार्रवाई हो जाता बिहार सरकार पे, उससे डर के इन्होंने दिया ईपीएफ।
हम्म अच्छा। हम्म
उसमें भी झोल देखिए क्या कर दिए इन्होंने।
हम्म
जो बेसिक या डीए होता है उसका 12% कटता है, लेकिन इन्होंने पता नहीं कौन सा संशोधन करके क्या संशोधन हुआ है कि हम लोगों का पंद्रह हजार रुपये ही कटेगा, मतलब फिक्स अठारह सौ रुपया ये देंगे हमें।
हम्म अच्छा अच्छा। हम्म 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 हम्म
मतलब हमारा कितना भी वेतन बढ़ता जाए उससे कोई मतलब नहीं है, ये मात्र अट्ठारह सौ रुपया हमें हमारे ईपीएफ में अंशदान देंगे।
हम्म हम्म
हमारे ये बेसिक से डीए कितना भी बढ़ जाए, बेसिक कितना भी बढ़ जाए, कोई असर नहीं पड़ने वाला है।
हम्म पहला पॉइंट।
एक छलावा यहाँ हो गया, पहला पॉइंट। दूसरा, राज्यकर्मी का केस मेरे संगठन ने किया था, T T S T T उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ।
हम्म हम्म हम्म
हमारे मित्र उसमें जो संघीय मित्र लोग हैं वो लोग उसमें पिटिशनर थे।
हम्म हम्म
तो उसमें हम लोगों ने ये बहुत अच्छा एक मुद्दा मिल गया था।
हम्म
उसमें हुआ ये था कि एक जैसे हम लोग गांव से हैं, आप भी गांव से हैं, तो एक शिक्षक की फैमिली थी, तो चूंकि हम लोग राज्यकर्मी तो हैं नहीं, तो उसमें था कि कोई सरकारी नौकरी करता है या राज्यकर्मी है तो उसको इसमें नौकरी नहीं देना है आंगनबाड़ी में।
हम्म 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 हम्म
तो उसने अप्लाई कर दिया, अप्लाई कर दिया तो उसकी बहाली नहीं हुई तो वो हाई कोर्ट में केस कर दिया।
हम्म हम्म
तो हाई कोर्ट में केस कर दिया तो सुनवाई के दौरान बिहार सरकार काउंटर एफिडेविट दी कि नहीं ये हमारे कर्मी हैं, सरकारी कर्मी हैं, इसलिए इनकी पत्नी को का नहीं हो सकता है।
हम्म अच्छा और कर्मी मानती नहीं सरकार।
जी, तो उनको नौकरी नहीं मिला।
अच्छा।
हम लोगों को ये बात पता चला, हम लोगों ने इसी को राइट बना के केस कर दिया।
हाँ हाँ। ठीक ठीक।
जस्टिस अनिल उपाध्याय जी हैं, उन्होंने इस पे फैसला दे दिया कि बिल्कुल आप दो दोहरी मापदंड नहीं अपना सकते।
हाँ हाँ।
जब आपको कुछ लाभ देना होता है तो आप कहते हैं हमारे कर्मी नहीं हैं, और जब इनसे कुछ छीनना होता है तो आप अपना कर्मी घोषित कर देते हैं।
हाँ। हाँ।
तो ये दोहरी, तो ये भी हमें नहीं दिया गया।
हाँ। हाँ।
अब हमारी लड़ाई थी असिस्टेंट टीचर की। बराबर सोशल मीडिया के माध्यम से या आपसे भी बहुत सारे लोग सवाल करते हैं, मैं आपका कटाक्ष देखते रहता हूँ कि शिक्षकों पे बहुत सारे सवाल उठते हैं कि इनके क्वालिटी में प्रॉब्लम है, ये है वो है।
हम्म हम्म एग्जैक्टली हम्म हम्म हम्म
मैं ये कहना चाहता हूँ कि कहाँ आप सुधार कर रहे हैं भैया, मेरे क्वालिटी में प्रॉब्लम है। आप मानते हैं कि यहाँ टीईटी पास शिक्षक अच्छे नहीं हैं या उससे पूर्व के शिक्षक और भी अच्छे नहीं हैं, लोगों की अवधारणा है।
हम्म हम्म
बीपीएससी वाले अच्छे होते हैं, यूपीएससी वाले अच्छे होते हैं। तो हम लोग कह रहे हैं किसी भी चीज़ से लीजिए ना एग्जाम, मैं पास होऊंगा तो मुझे देना आप, मैं नहीं होऊंगा मैं जहाँ हूँ वहाँ रखना, हटा देना।
हम्म हम्म हम्म
अब गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात कर रहे हैं तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षक भी चाहिए ना। तो हम तो कह रहे हैं कि आप किसी भी एग्जाम ले लीजिए किसी भी तरीके से, और बाकी के राज्यों में, अपने पड़ोसी राज्य झारखंड में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में जैसे है कि असिस्टेंट टीचर जो पद एक्चुअल पद होता है उस पर दे के उनकी सारी सुविधाएं उनको दी जा रही हैं।
हम्म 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 हम्म
तो हम तो कह रहे हैं कि आप गेट बंद मत कीजिए, ऑल फिल्ट्रेशन लगा दीजिए ना, एकदम प्यूरिफायर्ड लोग आएंगे, छना छना के आएंगे, शुद्ध वायु जैसे प्यूरिफायर लगता है, एकदम कई राउंड का फिल्ट्रेशन होता है, प्रचार में आता है कि इतना फिल्टर कर रहे हैं हम, करिए ना हमारा फिल्टर, जितना एग्जाम लेना, आप बंद मत कीजिए रास्ते को, दो परसेंट लोग पास होंगे ना, तो हमें हमारे अंदर प्रतिस्पर्धा आएगी ना कि हाँ हमारे मित्र पास हो गया, मैं छूट गया, तो क्वालिटी बढ़ेगी ना, हम पढ़ेंगे, हम अपने में सुधार करेंगे।
हम्म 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 सही बात। एग्जैक्टली तो हम भी करेंगे। एग्जैक्ट हम्म हम्म हम्म
तो ये हमें असिस्टेंट टीचर का दर्जा नहीं दिया गया एकदम, मतलब ये चाहते ही नहीं कि बिहार के बच्चे जो हैं, आम लोगों के बच्चे पढ़ें।
ठीक है। हम्म हम्म
सारे कॉरपोरेट घरानों का, खासकर नेताओं का सारा इंस्टीट्यूशन चल रहा है, विद्यालय चल रहा है। आप खुद आए हैं बिहार में, रिपोर्टिंग कर रहे हैं, बहुत दिन पटना में रहे, आप देखिएगा बड़े बड़े राज्यपाल, मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री लोग का बोर्ड लगा लगा के कि उनका विद्यालय है, चल रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो ये लोग क्यों ठीक करेंगे? ये लोग नहीं ठीक करेंगे, एकदम एकदम से नहीं ठीक करेंगे।
हम्म हम्म
दूसरा, हम लोगों ने सेवा शर्त की मांग करी थी, जैसे आपने अभी हमारे रोहन जी से सवाल किया कि ये चाइनीज सेवा शर्त है।
नहीं, सब लोग बोल रहा है।
जी जी, नहीं, ये मैं मैं मैंने ही शुरू किया था।
आप भी बोल रहे हैं? अच्छा, आप मान रहे हैं।
जी जैसे Janta Junction आप चला रहे हैं, बहुत इसका नेम फेम हो गया, तो चाइना का काम क्या होता है कि जो भी आ, किसी देश का अच्छा प्रोडक्ट है उसका तुरंत फर्स्ट कॉपी करता है, कॉपी मार लेता है और उसमें थोड़ा सा इधर उधर करके और तो संशोधन करके अपना बना लेता है।
हाँ, ठीक। हम्म हम्म <laughs> हाँ, हम्म हम्म
यही काम इन्होंने किया है। ऑलरेडी हमारी लड़ाई जो थी, जो पुराने शिक्षकों का सेवा शर्त है उसके लिए थी, तो इन्होंने वो नहीं दिया, उसका फर्स्ट कॉपी मारा, उसमें तोल मोल झोल झाल करके कुछ नहीं दिया शिक्षकों को, और चाइना की तरह ब्रांडिंग करके, जैसे नहीं होता है कि पुराने प्रोडक्ट को, माने रद्दी प्रोडक्ट को अच्छे रैपर में पैक करके और माने इसको बिजनेस टर्म में मैनेजमेंट वाले जैसे करते हैं कि महकने वाला भी मोजा होगा तो उसको इस ढंग से करेंगे कि ये आर्टिफिशियल महक देगा, बहुत बढ़िया है, आप इसको स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, कोरोना वायरस नहीं होगा, ये जब जूता में पहनिएगा और महकेगा तो कोरोना वायरस नहीं होगा।
हम्म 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 हम्म। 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 हम्म।
इस ढंग का मतलब अपने वेस्ट वर्स्ट प्रोडक्ट को भी बड़े अच्छे ढंग से ब्रांडिंग करके, इसमें आप मीडिया वालों का भी बहुत बड़ा हाथ है, एकदम लगते हैं ब्रेकिंग चलाने की सारी समस्याएं का हल हो गया नियोजित शिक्षकों का, सारा समस्या खत्म, आज के बाद कोई समस्या नहीं रहेगा।
हम्म। दे दिए। हम्म। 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 Janta Junction एक अकेला मीडिया है जिसने आप पर तीन एपिसोड अभी किए हैं और एक बार भी नहीं कहा है कि सेवा शर्त से शिक्षक खुश हैं।
इसलिए तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आपको। और आज आप मतलब इतने अच्छे, आपने ईमानदारी से एक, जैसे हम लोग आम शिक्षक हैं वैसे आप एक आम परिवार से पत्रकारिता की पढ़ाई करने वाले लड़के थे, काफ़ी अपना उम्मीद आशा था, वो सब छोड़ के और आके आप बिहार की दर दर की ये धूल फाँक रहे हैं, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं ईमानदारी है, तब जनता का प्यार मिल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
जितना प्यार आपको मिल जा रहा है बहुत बड़े स्तर के चैनलों को नहीं मिल रहा है उतना भी, और वो बंद होने की कगार पे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही है, तो यही कहना चाहता हूँ कि ये सब नहीं मिला हम लोगों को। दूसरा आप देखिए, आधी आबादी की बात ये करते हैं, सबसे ज़्यादा अगर देश में महिलाओं की बात कोई करता है तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी करते हैं।
हम्म। हम्म।
एकदम इन्होंने 35% आरक्षण दे दिया, क्या किया क्या किया, सब तो आपने किया।
हम्म।
आप देखिए क्या ये झोल किए।
हम्म।
पहले महिला शिक्षिकाओं को 135 दिन का मातृत्व अवकाश मिलता था, मैंने पहले भी आपसे एक बार इंटरव्यू में जिक्र किया था, और जिनको जरूरत नहीं थी उनको 180 दिन।
जी बिल्कुल।
तो बहुत लड़ाई के बाद 180 दिन वाला तो इन्होंने अप्रूव्ड कर दिया।
हम्म।
अब आम नियोजित शिक्षिकाओं को भी 180 दिन का मातृत्व अवकाश मिलेगा। लेकिन देखिए क्या झोल कर दिए।
हम्म।
दो साल का शिशु देखभाल, जैसे मेरे यहाँ ये घटना हुई थी कि एक मैडम थी, वो क्या कहते हैं, उनका बच्चा हुआ, उसके बाद आफ्टर मतलब जितना उनका ड्यूरेशन था वो हो गया, उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई, वो विद्यालय आ नहीं सकी, बच्चे का बात था, इलाज में लग गया लोग, उनका टाइम खत्म हो गया, उनका नियोजन रद्द कर दिया गया, इट मीन्स उनको नौकरी से हटा दिया गया, हटा दिया गया।
हम्म। हटा दिया गया। हम्म।
और ये ऐसा बहुत जगह हुआ है पूरे बिहार में। तो शिशु देखभाल, चूँकि छोटा बच्चा है तो दो साल का सवैतनिक शिशु देखभाल सभी विभागों में, इवन प्राइवेट सेक्टरों में भी मिलता है, ये इसको इन्होंने झोल कर दिया।
हम्म। हम्म।
तो महिला शिक्षिकाओं के साथ इन्होंने बहुत बड़ा धोखा किया है।
नहीं दिया। हम्म। हम्म।
अब आइए ई एल, अर्न लीव की बात होती है, तो ई एल सभी कर्मियों के लिए तीन सौ दिन है।
हम्म। हम्म।
तीन सौ दिन मतलब वो अपना बचा के रख सकते हैं, रिटायरमेंट के समय में मिलेगा।
हम्म।
हम नियोजित शिक्षकों के लिए यहाँ पे भी देखिए कैसे चाइनीज का झोल मारा गया, एक सौ बीस दिन कर दिया गया।
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो बहुत सारे मुद्दों पे इन्होंने ग्रेचुटी नहीं दिया गया।
हम्म।
ग्रेचुटी संवैधानिक अधिकार है कर्मचारियों का कि जब कर्मचारी रिटायर करते हैं तो एक अमाउंट फिक्स रहता है, वो कर्मचारी को उसका विभाग देता है कि आपने ईमानदारी से अपना हड्डी गला दिया इस विभाग में, तो वो देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ग्रेचुटी का केस हम लोग अभी किए हुए हाईकोर्ट में चल रहा है, लेकिन इन्होंने नहीं दिया।
हम्म। अच्छा।
मतलब जो भी हम लोग लिए हैं वो कोर्ट से लिए हैं।
हम्म।
हम धन्यवाद हाईकोर्ट का कर, माननीय हाईकोर्ट का करना चाहेंगे, उस वहाँ के जस्टिस लोगों का करना चाहेंगे कि जो भी कुछ मिल गया है इस सेवा शर्त में, भूल चूक से नीतीश जी का ध्यान नहीं गया होगा, अधिकारियों की कृपा से मिल गया है तो वो मिल गया है।
माननीय कोर्ट का करते हैं। हम्म। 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 हम्म हम्म। इसमें नीतीश जी का कोई हाथ नहीं है।
कोई हाथ नहीं, अगर उनको पता चल गया रहता तो वो सभी कटवा देते।
अच्छा।
संजोग कहिए कि उनको ठीक से पढ़ने का मौका नहीं मिला होगा, इतना वो प्यार करते हैं शिक्षकों से।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और हमारे शिक्षा मंत्री जी कहते हैं कि बहुत ध्यान देने वाले मुख्यमंत्री हैं, शिक्षकों को बहुत दिल से मानते हैं।
हम्म
पता नहीं कितना बड़ा दिल है इनका, हम लोग पचा नहीं पा रहे इतना दे दिए।
हम्म। दिल से मानते हैं तो विधान परिषद में काहे धमकी देते हैं कि पंद्रह सौ से पच्चीस हजार हम ही किए हैं?
ठीक है, तो इस बार पंद्रह सौ से पच्चीस हज़ार वो किए हैं ना, तो इस बार शिक्षक उनको दो हज़ार बीस के चुनाव में उनको फिर से मुख्यमंत्री बनाने के लिए कमर कस चुकी है।
हाँ। हम्म ये पहले क्लियर करिए कि मजाक कर रहे हैं क्या कर रहे हैं, लोग नहीं समझ पाता है।
शिक्षकों को वो नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा हूँ, मैं मैं बता रहा हूँ ना कि वैसे कमर कसी हुई है शिक्षकों ने कि अब शिक्षकों आप चार महीने पर एक महीने की सैलरी देते हैं, सीधी बात है।
हाँ, हाँ। हम्म
हमारा हमारी जीविका, आप तो शिक्षक है, आप नौ बजे के बाद जाएगा शिक्षक तो आपके बी ओ साहब उसका अटेंडेंस काटेंगे, और और अगर न जाए तो भी आप उस पर जुर्माना करेंगे।
हम्म हम्म
आप सैलरी चार महीने पर एक महीने की दे रहे हैं, आ, हमारा हमारी हमारे शिक्षकों की जीविका चलेगी कैसे, आप बताइए।
हम्म
कोई क्या कोई मजदूर मजदूरी करता है तो शाम में उसको आप ही की सरकारी योजनाएं हैं, मनरेगा वगैरह है, उसको तुरंत आप पैसा देते हैं।
हम्म
और हम लोग, हम शिक्षक दिन भर भविष्य बना रहे हैं बच्चों का, बच्चों को खिचड़ी खिला रहे हैं, बच्चों के साथ दिन भर उनका उनकी पढ़ाई लिखाई करा रहे हैं।
हम्म
आप हमारी सैलरी चार महीने पर एक महीने दे रहे हैं।
हम्म
हम आपको हम आपको चुनाव में उसी तरह बताएंगे। आ रहा है चुनाव दो हज़ार बीस का, अक्टूबर नवंबर में होगा, आप आ जाइए।
हम्म हम्म
सीधे सीधे हम लोग हैं और आप लोग आप आप हैं।
हम्म
आप जब हमारा हमारा हमारे बारे में नहीं सोच रहे हैं तो हम भी आपके बारे में अच्छे से सोच रहे हैं।
हम्म हम्म।
आइए इस बार चुनाव में हम लोग देखेंगे आपको।
अश्विनी जी, सवाल ये है कि अब तो वो दे दिए सेवा शर्त, मतलब उनके हिसाब से वो तो आपका मांग पूरा कर दिए, उनको तो यही लगता है ना, तभी ना पंद्रह अगस्त को गांधी मैदान से बोल दिए।
जी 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 जी।
आएगा कुछ प्लान है इसके लिए?
आगे का प्लान यही है कि अभी तो हम लोग, आपने देखा कि पिछले 19 तारीख को हम लोगों ने काला दिवस मनाया है।
हाँ हाँ।
उसकी सेवा शर्त की जो प्रति थी, जो जो व्हाट्सएप वगैरह पे वायरल थी या प्रेस नोट था, उसको हम लोगों ने जला के अपना विरोध दर्ज किया और अपने स्तर से आप लोगों के माध्यम से सरकार तक हम लोगों ने पहुंचाने का काम किया कि हम लोग संतुष्ट नहीं हैं।
जी जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म। विरोध व्यक्त किया। हाँ हाँ। हम्म
फिर 20 से लेकर 27 तारीख तक कंटिन्यू हम लोग मतलब विरोध का सप्ताह मना रहे हैं, प्रतिरोध सप्ताह मना रहे हैं, जिसमें कल हम लोगों ने Twitter पे ट्रेंड किया है।
हम्म हम्म हम्म
आज हम लोगों का कार्यक्रम है कि Facebook पे तख्ती लगा के अपने मांगों का और सेल्फी लगा लगा के boycott NDA Bihar assembly election 2020 करके हम लोग ट्रेंड कर रहे हैं।
हम्म हम्म भेज डालेंगे। hmm हम्म
तो मतलब एकदम हम लोग भी कमर कस चुके हैं कि जितना प्यार माननीय मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं हम लोगों के साथ, जितना अपनापन दिखा रहे हैं, एकदम हम लोग उसके दोगुना उनको रिटर्न करें।
हम्म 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 हम्म
और जैसे उन्होंने हमारे, देखिए एक और एक और चीज़ मैं भूल गया था, नियोजित शिक्षक शब्द हट गया, नियोजित शब्द हट गया इससे नहीं नहीं नियोजित शब्द हट गया, ये बड़ा मीडिया में सुर्खी बटोरा।
हम्म सबसे बड़ी लड़ाई मेरे हिसाब से इसी इसी के लिए थी। हम्म हम्म हम्म
हम तो कह रहे हैं कि भाई नियोजित ही रहने दो ना हमको, हमारा सैलरी बढ़ा दो, हमारा जो एक्चुअल सेवा शर्त है वो दे दो, तो एक समय ऐसा आएगा हमें दो लाख का महीना देना शुरू करना दीजिए।
हम्म हम्म हम्म।
नियमित शिक्षक वाले जब पान के दुकान पे खड़े होंगे ना और लोग पूछेगा कि आप नियोजित हैं कि नियमित, तो नियमित वाला लोग लजा के कहेगा कि नियमित ना है, नियोजित रहते तो भाग्य अच्छा रहता।
हम्म हम्म हम्म
तो नाम का फेरा नहीं है यहाँ पे, नाम का खेला नहीं है, यहाँ सम्मान का खेला है, यहाँ दरमाहा का खेला है, यहाँ सेवा शर्त का खेला है।
हम्म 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 हम्म
ये सब आप करिएगा नहीं मेरे हम लोगों के साथ।
हम्म हम्म
और झूठ मूठ का नाम बदल देने से थोड़े होगा।
हम्म
तो इन्होंने नाम बदल के हम लोगों पे बहुत बड़ा सहानुभूति जो जता रहे हैं, तो ये नहीं चलने वाला है।
हम्म
हम लोग एकदम कमर कस चुके हैं। और मेरा एक और अनुरोध है आपके माध्यम से विपक्ष को भी, ये उनके प्रवक्ता लोग मीडिया में आके बयान ना दें।
जी हाँ हाँ मैंने फ़ोन किया था, उन्होंने उठाया ही नहीं।
जी जी, कोई विपक्ष हो, कोई विपक्ष वाले हों, वो वो मीडिया में आके बयान ना दें, चाहे कांग्रेस वाले हों, चाहे राजद वाले हों, चाहे जन अधिकार पार्टी वाले हों, चाहे जो भी हो।
हाँ हाँ कोई भी। हम्म
अब तो मांझी जी एनडीए में चले गए, हो सकता है चिराग जी आज अच्छी, हाँ चिराग जी हो सकता है इधर आ जाए।
हम्म गए नहीं है अभी, मतलब छोड़ दिए हैं वो। हाँ हाँ
मैंने जो भी विपक्ष का रोल कर रहे हैं उनको, मुझे उनसे यही अनुरोध करना है कि आप कृपया हमारी मांगों को अपने घोषणा पत्र में शामिल कीजिए।
हम्म हम्म हम्म
Nitish Kumar जी से कहीं कड़ियल और धमकी देने वाले मुख्यमंत्री बगल के रघुवर दास जी थे।
हम्म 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 हम्म
संविदा कर्मियों ने कमर कस ली तो आज नेता प्रतिपक्ष भी नहीं है, विधायक भी नहीं है, हार गए थे चुनाव।
हम्म हम्म हवा खा रहे हैं। हम्म हम्म
तो ये यही चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग, हम नियोजित शिक्षक हो, जितने संविदा कर्मी हैं उनका सारे लोगों का मांग जो है आप ये कीजिए, शामिल कीजिए अपने घोषणा पत्र में, और एकदम वादा करिए कि अपने सरकार के पहले साल में नियोजन मुक्त बिहार बनाइएगा।
हम्म हम्म हम्म
हम सभी लोग सब परिवार, गणित समझिए, चार लाख हम नियोजित शिक्षक हैं, एवरेज चार से पाँच बिहार में फैमिली में मिनिमम लोग होते हैं, मिनिमम बीस लाख।
हम्म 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 हम्म
एक आध गो सगा संबंधी को जोड़ लिए तो चालीस से पचास लाख हो गए।
हम्म हम्म
और भैया शिक्षक हैं, समाज में रहते हैं, वोट कराने भी जाते हैं, दस बीस उधर, दस बीस उधर भी पकड़ लीजिए, एक करोड़ वोट लेके हम लोग चल रहे हैं खाली नियोजित शिक्षक।
हम्म हम्म समझ रहे हैं ना नीतीश जी? हम्म हम्म
अब बाकी लोगों को अगर जोड़ लेते हैं आप तो क्या होगा, भगवान ही मालिक हैं।
हम्म हम्म ऐसा अश्विनी पांडे का कहना मुझे बहुत अच्छा लगा। क्यों? क्योंकि इन शिक्षकों को आप राजनीतिज्ञों ने शुरू से साधा है, इनको आपने सिखाया है कि तुम मेरे वोट बैंक हो, और आज जब इन्होंने सोच लिया कि हम आपके वोट बैंक थे अब नहीं है, तो आपको सोचना पड़ेगा। बाकी ये नाराज हैं, ये आपको सुन के मालूम चल गया होगा। इस एपिसोड का अंत यही होता है। बाकी अश्विनी पांडे और ये गुरुजी हमारे साथ रहेंगे अगली बातचीत में। आप Janta Junction देख रहे थे, कैमरे के पीछे आदर्श श्रीवास्तव खड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।